मसाले आपने बहुत तरह के यूज की होंगे और बहुत से नाम भी सुने होंगे लेकिन आज मैं आपको बताऊँगा ऐसे कौन से मसाले हैं जो अवधी और मुगलई खाने में लगा देते हैं चार चांद ये जानने के लिए चलते हैं अवध के दिल लखनव में और ट्राइ करते हैं यहां के सबसे फेमस वैज कबाब जी हाँ टनाटन रेस्टरेंट के हरे मटर के शिखमपूरी कबाब सुना है ये यहां की सबसे फेमस टिश है और लोग बहुत दूर-दूर से इसे खाने आते हैं शकल देखकर तो बहुत अच्छी लग रही है और मसालों की खुश्बू भी एकदम बराबर आ रही है चलो अब इसे टेस्ट करके देखते हैं वाओ कितनी जादा टेस्टी है ये एक-एक मसाली ने अपना जादू चलाया हुआ है अब चलते हैं लखनों की एक और आइकनिक डिश्ट्राई करने जी हां रोयल कैफे की बास्किट चार्ट और ये कोई ऐसी वैसी चार्ट नहीं है बलकि भारत की सबसे फेमस चार्ट में से एक है इन फैर्ट आप इंडिया इसको पहलत आप क्वांटिटी देखी कितनी क्वांटिटी में दिये हैं वाव फोट्या गजब को स्वाध है इसका पहली बाइड में प्यार हो गया इसके तो और वैसे यह जो बास्किट चार्ट है आज कर दूसरे शहरा में मिलने लगी है बट यहां पर इसके अंदर डा जब इसकी लेकर टेस्ट करके दिखते हैं टेस्ट कैसा है इसका मसालो की खुष्पु जो है वो इसके अंदर भी बहुत यच्छी आ रही है अ गजब का टेस्ट है इसका इनके सपेशल मसालोंने इसके सवाद में भी सचमें चार चांद लगा हूए है जब इतना हाइप हो ही गया है तो आपको बता दूँ ये special spices और कुछ नहीं, अपने हमदर्थ खालिस मसाने हैं, हमदर्थ खालिस spices are pure, फ्लेवर्फुल and they are the heart of अब्धीन मुगले कुजीन, जिस भी डिश में डाल दें, उसका स्वाध ही बदल दें, जैसे लखनव में आकर आ अपने किचन में ला सकें यही लखनव वाला जायका, इन मैजिकल मसालों का इस्तिमाल करके हमने भी बना लिये अपने लखनव स्टाइल गलोटी कबाब, अब जड़ा इनका स्वाध देखा जाए, वाओ गाईस, आप यकीन नहीं करोगे कितने टेस्टी बने हैं ये, सच म हमदर्ख खालिस स्पाइस ने तो इनका स्वाध और रंगत दोनों ही बढ़ा दी है, बिल्कुल वही अपना लखनव वाला डेस्ट आ रहा है, आप भी शेयर कीजिए वन ओफियर्ट लखनव रेसिपीज यूजिग हमदर्ख खालिस स्पाइस और स्टेंड आ चांस तू व हम रहा होले रंगत खालिस स्पाइस वेटिंग वर यू